हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Learning Need पर। और रात के नौ बजे की क्लास आपकी जो है, जो कि वन डे स्किप करके फ़िलहाल चल रही है, ये है आपकी संस्कृत की। और संस्कृत के मैंने आपको गद्यांश सॉल्व कराए थे और पेडागॉजी के लिए काफ़ी रिक्वेस्ट आ रही है, तो चलिए स्टार्ट करेंगे सेशन। और एक चीज़ और ये आती है कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर सॉल्व कराइए। देखिए, sanskrit Pedagogy कोई भी पढ़ा रहा हो, आप किसी भी बुक से पढ़ रहे हो, कोई भी क्वेश्चन आप देख रहे हो, इतना समझ लीजिए कि वो क्वेश्चन आ चुका है, वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से ही लिया गया क्वेश्चन है, क्योंकि कोई भी पब्लिकेशन फ़िलहाल अभी तक अपने खुद के प्रश्न नहीं बनाया है, कोई भी पब्लिकेशन, जब क्योंकि मैंने लगभग सभी पब्लिकेशन में ढूंढने की कोशिश की है, तो आपको क्वेश्चन जो भी मिल रहे हैं संस्कृत के कहीं से भी, हाँ बस यही है कि कोई थंबनेल पे लिख देता है कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर है, कोई जो है उसको रैंडमली करा देता है, that's it. तो मैं क्योंकि रैंडमली क्वेश्चन सेलेक्ट करती हूँ इसलिए मैंने प्रीवियस ईयर नाम नहीं दिया है, बट रहते ही वो सब प्रीवियस ईयर पूछे गए क्वेश्चन ही होते हैं, ठीक है। तो ये मैंने आपको ऑनेस्टली बता दिया। अब चलिए स्टार्ट करेंगे। आज देखेंगे हम sanskrit Pedagogy के क्वेश्चंस। अच्छा, अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पहले क्लास देख लीजिए, फिर उसके बाद। तो आज का जो पहला प्रश्न है वो है व्याकरण बोधनस्योपयोगः। तो यहाँ पे एक बड़ा सा सिंपल सा वर्ड लिखा हुआ है, इसको आप अलग-अलग करिए, व्याकरण बोधन से बोध कर लीजिए, ठीक है, उपयोग यहाँ से आ जाता है आपका, और अस्य लगा है इसका अर्थ होता है का, का के की कुछ भी। तो कुल मिला के व्याकरण बोध का उपयोग है क्या, क्वेश्चन आपका ये हुआ। इस तरह से आप इसकी हिंदी समझ ले सकते हैं। अब ऑप्शन देख लीजिए, निरर्गल भाषण सत्य विवर्धनम, ठीक है, इस तरह से अलग अलग करके पढ़िए ताकि समझ में आए। साक्षरता विवर्धनम, वर्धन का मतलब होता है बढ़ाना किसी चीज़ को, ठीक है, संख्या वृद्धि या फिर यथार्थताभिवर्धनम। व्याकरण बोध किस चीज़ के लिए उपयोगी है? तो देखिए, जब आप व्याकरण का आपको समझ हो जाती है, व्याकरण समझने लगते हैं, तो आप जो है किसी भी भाषा की यथार्थता को समझ जाते हैं, मतलब भाषा की शुद्धता को समझ जाते हैं, उसका सही उपयोग क्या कैसे करना है, ये सारी चीज़ें आपको समझ में आने लगती हैं। तो कहीं ना कहीं व्याकरण जो है वो यथार्थता की वृद्धि करता है भाषा शिक्षण या भाषा अधिगम में। तो करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाता है। अगला प्रश्न है सम्मिश्र, ये आधा क लिखा हुआ है, ऐसा दिख रहा है जैसे वर्ड ना हो, मत समूह, ठीक है, इसको अलग अलग करिए, सम्मिश्र शक्ति समूह, इस तरह से अलग करिए। फिर अस्मिन् समानो भवति, यानी कि सम्मिश्रित शक्तियों, उसके बाद फिर आपका अस्मिन समानो भवति समूह लिखा है। सम्मिश्रित शक्तियों का समूह जो है वो किस चीज़ में होता है, किसके समान होता है, ये बताना है। लिंगे वयसि च सामाजिक स्तरे ज्ञान कौशल्यो आर्थिक स्तरे। यहाँ मैं बहुत ही आराम आराम से एक एक शब्द आपको अलग करके पढ़ा रही हूँ ताकि जिनकी संस्कृत बहुत वीक है वो भी समझ सकें, ठीक है। तो यहाँ पे जो सही उत्तर होता है आपका वो हो जाता है ऑप्शन नंबर बी। वैसे भी समूह की जहाँ बात आ जाती है सामाजिक स्तर इसका सही आंसर होगा। सामाजिक स्तर में समग्र शक्तियों का मिश्रण होता है क्योंकि, ठीक है, और हर क्षेत्र के विषय का ज्ञान होता है सामाजिक में, ठीक है। तो यहाँ पे सम्मिश्रित शक्ति समूह जो है वो सामाजिक स्तर के समान होता है, यानी कि सारी चीज़ों का मिश्रण, ठीक है, ऐसी बात हो रही है यहाँ पे। बहुत ही सिंपल वे में पढ़ेंगे हम, बहुत ज़्यादा कुछ टेक्निकल नहीं। पठित ग्रहण, अब देखिए अलग अलग करके पढ़िए। पठित ग्रहण परीक्षायाम ईदृशाः प्रश्नाः भवन्ति, भवन्ति मतलब होते हैं। तो यहाँ पे बोला है कि पठित ग्रहण परीक्षाओं में किस तरह के प्रश्न होते हैं, यही आपको बताना है। ऑप्शन देख लीजिएगा एक बार फटाफट से। पढ़ने की प्रैक्टिस संस्कृत जल्दी जल्दी करिए ताकि एग्जाम में आपका टाइम वेस्ट ना हो, क्योंकि एग्जाम में कोई पढ़ के नहीं सुनाएगा, वहाँ पे आपको खुद पढ़ना है। खैर चलिए देखेंगे पहले इसका जो सही उत्तर है क्यों है और बाकी जो है वो क्यों नहीं है ये भी देख लेते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही आंसर है। ये अवधारणेन साकम अनुमानम व्याख्यायन मौला मूल्यांकनम च परीक्षन्ते। तो यहाँ पे पठित ग्रहण परीक्षाओं के अंतर्गत जो भी प्रश्न होते हैं वो क्या ऐसे प्रश्न होते हैं जिसमें देखिए अवधारणा भी स्पष्ट हो, यानी कि ज्ञान भी समझ में आए कि क्या चीज़ है, ठीक है, मूल्यांकन, व्याख्या, अनुमान, ये सारी चीज़ों का परीक्षण हो सकता है, मूल्यांकन किया जा सकता है इन सभी चीज़ों का, ठीक है। ऐसे प्रश्न होने चाहिए या ऐसे प्रश्न होते हैं। अब बाकी के जो ऑप्शन थे उसमें क्या था कि ये पाठ्य ज्ञानम, सिर्फ जो पाठ्य ज्ञान की बात हो रही है उसी की परीक्षा की बात यहाँ हो रही है, ठीक है। ये छात्रान निर्दोषाणि उत्तराणि लेखितुम, यहाँ सिर्फ उत्तर लिखने की प्रो-, जो है प्रोत्साहित किया जा रहा है, सिर्फ एक चीज़ की बात हो रही है। देखिए कोई भी परीक्षा होती है, कोई भी परीक्षा हो, उसमें आपको ऐसी ही क्वेश्चन या ऐसी इसी तरह के प्रश्न सम्मिलित करने चाहिए जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा पक्षों का जो है मूल्यांकन किया जा सके, ठीक है। और ये पाठ्य, ये पाठ्यों में आए हुए जो है शब्द से उनकी संरचना की प्रमुखता को केंद्र मानकर, तो यहाँ पे भी एक ही चीज़ पे फोकस किया जा रहा है। किस पे फोकस करना है? जिसमें कई सारी चीज़ों का मूल्यांकन हो, सिर्फ संस्कृत ही नहीं किसी भी विषय में मूल्यांकन के संबंध में ऐसा कुछ भी आए तो आपको क्वेश्चन ऐसे ही बनाने हैं जिसमें ज़्यादा पक्षों का मूल्यांकन हो सके।
शिक्षकाः छात्राणां शारीरिकं दण्डनम ओके न कुर्युः यत्। अब इसमें आपको एक चीज़ तो समझ में आ रही है, मान लीजिए बिल्कुल संस्कृत नहीं बनती तो ये समझ में आ रही है कि शिक्षक की बात हो रही है, शिक्षकों द्वारा छात्रों को शारीरिक दंड नहीं देने की बात हो रही है, न लिखा है ना, नहीं देना चाहिए, क्यों? ऑप्शन देखिए फटाफट से। सा अपायकारिणी, सा छात्रेषु मनोभारं भयं चोत्पादयति, सा केवलं शिक्षकाणां भावरचना, सा माता पितरौ क्रोधयति। क्यों दंड नहीं देना चाहिए शारीरिक? तो देखिए हमारा जो एक टीचर का उद्देश्य होता है, हम बालक को ही केंद्र में मान के चलते हैं, हम जो करते हैं बालक के लिए करते हैं और जो हम नहीं करते हैं वो भी हम बालक के भले के लिए ही नहीं करते हैं कि इससे बालक को कुछ नुकसान होगा। तो सिर्फ अपने लिए या माता पिता गुस्सा हो जाएंगे, ये सारी चीज़ों को फोकस नहीं करना है, सिर्फ छात्र को केंद्रित मान, केंद्र मान के आपको सॉल्व करना है। ऑप्शन नंबर बी सही होगा, क्योंकि इससे क्या होता है, छात्र के मनोभार में एक भय उत्पन्न हो जाता है, उसके मन में डर उत्पन्न हो जाता है। कई छात्र जो है डर रहते, डरे रहते हैं, इस वजह से कई बार वो उनको कोई कन्फ्यूज़न होती है तो वो पूछते भी नहीं हैं। तो हमें छात्र को केंद्र मानना है। हम शारीरिक दंड इसलिए नहीं देते क्या कि उसके मन में जो है भय उत्पन्न ना हो जाए, वो हमेशा डरा सहमा ना रहने लगे, ठीक है। और अगर कोई काम हम करते हैं तो वो भी हम छात्र के ही विकास के लिए करेंगे, ये मान के आप CTET का एग्ज़ाम दीजिएगा। शिशोः सर्वांगीणाभिवृद्धि द्योतयति, ओके। शिशु के, देखिए शिशु के सर्वांगीण जो विकास की बात हो रही है, विकास की अभिवृद्धि, अभिवृद्धि की बात हो रही है, क्या दर्शाती है ये आपको बताना है। पहला ही ऑप्शन देख लीजिए पहले, दैनिक मानसिक भावनात्मक सामर्थ्यानाम सामरस्येनाभिवृद्धम। उसके बाद फिर ऐसे ही छोटे छोटे ऑप्शंस फटाफट से देख लीजिए। तो सर्वांगीण की जब बात आती है, देखिए आपको ज़्यादा दिमाग लगाने की यहाँ कोई आवश्यकता नहीं है। जब सर्वांगीण की बात आती है तो मतलब उसमें क्या आ जाता है, हर तरह की जो है शारीरिक विकास, मानसिक विकास, भावनात्मक विकास, सारी चीज़ों की बात आ जाती है, यानी कि वो हर तरह से समर्थ होना चाहिए। सर्वांगीण विकास में इन सब की वृद्धि होती है हमेशा। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर जो है वो क्या होता है, ऑप्शन नंबर ए, ये दैनिक नहीं होगा, ये दैहिक होगा। ये I think by mistake लिखा हुआ है, इसमें कि शारीरिक आ जाता है, दैहिक का मतलब मानसिक और भावनात्मक, ये ठीक है, इस सब तीनों रूप से जो है समर्थ होना चाहिए शिशु की तीनों तरह की वृद्धियाँ हुई होनी चाहिए। सर्वांगीण का मतलब ही होता है सभी पक्षों का विकास। कह प्रकारात्मक शब्द, सीधे सीधे बोला है कि फंक्शनल वर्ड क्या है, किमपि न, रचनात्मक, विक्षिप्त, सर्वे।
तो चलिए देख लेते हैं, रचनात्मक शब्द जो होते हैं उनको ही प्रकारात्मक शब्द कहते हैं। रचनात्मक शब्द को ही प्रकारात्मक शब्द कहा जाता है। और शब्दों को प्रकारात्मक शब्द इसलिए नहीं कह सकते हैं, ना ही विक्षिप्त को प्रकारात्मक शब्द हम कह सकते हैं, ठीक है, जो यहाँ पे दिया है ये सारे को नहीं कह सकते। प्रकारात्मक शब्द जो है वही रचनात्मक रचनात्मक शब्द I mean होते हैं। तो आपका ऑप्शन नंबर बी सही होना चाहिए। यहाँ पे बोला है कि कोई नहीं, इसमें बोला है सभी, तो ऑप्शन बस हमारे पास दो बचते थे, विक्षिप्त और रचनात्मक, जिसमें कि आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी पॉजिटिव वाला होगा, रचनात्मक। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन हमारा, एक बार लाइक कर दीजिएगा वीडियो को। अध्ययन समय, देखिए अब यहाँ पे ब्रेक करिए प्रश्न को। अध्ययन समय, एक ही मात्रा लगी मतलब अध्ययन के समय में। विशेषण पदम मॉडिफायर इंग्लिश में भी लिखा है। शक्यते, शक्यते स्म, शक्यः संभावनम अत्रायम केंद्रीकरोति। तो अब यहाँ पे हमने थोड़ा सा समझा है कि अध्ययन समय में समय में विशेषण पद जैसे दिए हुए हैं, शक्यते, शक्यते अस्म, शक्यः, ठीक है, संभावनम, यहाँ पर आगे आपके फिर किस चीज़ को केंद्रीकृत करता है ये बताना है आपको। तेषां वाक्यात्मकं स्थानं तेषाम् अयं संदर्भानुगुणधर्मं या पूर्व पदार्थम, फटाफट से बताइए। तो पहली बात है यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए आज सी सही जो है सही हो जाएगा, एक बाय मिस्टेक मैंने बोल दिया, संदर्भानुगुण धर्मम, ठीक है, ये हो जाएगा सही आंसर। यानी कि जो गुण की बात आती है, वैसे भी विशेषण जो है वो किसी भी जो भी संदर्भ चल रहा है, जो भी कॉन्सेप्ट चल रहा है, जो भी टॉपिक चल रहा है, जो भी संज्ञा है, जो भी कुछ भी है, है ना, उसका क्या है, गुण ही तो बताते हैं, मॉडिफाई ही तो करते हैं, क्वालिटी ही तो बताते हैं। इंग्लिश में भी हमने वही सारी चीज़ें पढ़ी हैं, वही चीज़ें हैं, बस पूछने का तरीका थोड़ा सा चेंज है क्योंकि ये पेडागॉजी में पूछ। चलिए देखेंगे अगला प्रश्न। पठन संदर्भे भावग्रहणम परीक्षते। पठन के संदर्भ में भाव को ग्रहण करने में किस चीज़ का परीक्षण होता है? अवरोधनार्थक प्रक्रिया द्वारा संभाषण वाक्यानि, टिप्पणी लेखन द्वारा, टिप्पणी निर्माण द्वारा, सारांशेन, यानी कि सारांश से। कोई भी छात्र ने कुछ भी पढ़ा है उसका उसने कितना भाव ग्रहण किया है, इस चीज़ का परीक्षण आप कैसे करेंगे, किस चीज़ के द्वारा? तो यहाँ पे जो सही आंसर होगा वो होता है सारांशेन, यानी कि समरी जो लिखते हैं, समरी राइटिंग। तो किसी भी चीज़ का सारांश कोई भी बालक तभी बता पाएगा जब उसने जो चीज़ पढ़ी है उसका भाव भी ग्रहण किया है, उसको उसका अर्थ जो है वो भी समझाए। क्योंकि सारांश में क्या होता है, भाव मूल रूप से जो हमने उस ओवरऑल उसका जो समरी रहता है, जो उसका भाव रहता है, है ना, शॉर्ट में उसी को बताया जाता है जो भी कॉन्सेप्ट हमने पढ़ा है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी सही हो जाता है। शीर्षकस्य मुख्य संबंधः भवति। शीर्षक का मुख्य संबंध किससे होता है? मुख्य पात्रस्य कथनेन, पाठस्य मुख्यांशेन, पाठस्य मुख्य सूक्त्या या संपूर्ण पाठेन। किसी भी पाठ का जो टाइटल शीर्षक दिया जाता है उसका संबंध क्या जो उसका मेन पा, पात्र होता है, मुख्य पात्र होता है, उसके कथन से होता है, या फिर पाठ का जो मुख्य अंश होता है उससे होता है, पाठ का की जो मुख्य सूक्ति होती है उसमें अगर ऐसा कुछ है तो उससे होता है, या पूरे पाठ से होता है मुख्य संबंध। तो एक्चुअली शीर्षक का जो मुख्य संबंध होता है वो पूरे पाठ से होता है। पूरे पाठ में जो चीज़ें, जो चीज़ पे ज़्यादा हाईलाइट किया करना रहता है, जो चीज़ें जो सीख देनी रहती है, जो भी कॉन्सेप्ट पे मेन फोकस रहता है, वही जो है क्या रहता है उसका शीर्षक रहता है। तो ये सही उत्तर हो जाता है। तो ये हमारा छोटा सा सेशन था और मुझे पूरी उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करिए, शेयर करिए और आप चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा। So thanks for watching, keep studying and bye bye.